तो गाईज आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में और गाईज आज के इस वीडियो में आप सभी को मैं बताने वाला हूँ कि यहाँ पे दोस्तों अगर आप सभी लोगों को इस तरीके से प्रॉबलम आ रही है डिजी लॉकर एपलिकेशन में यहाँ पे दोस्तों अगर आपको प्रॉबलम आ रहा है डिजी लॉकर एपलिकेशन में तो इस वीडियो में मैं आप सभी को इसी के बार में बताने वाला हूँ कि कैसे आप सभी लोग इस प्रॉबलम को सॉल्व करेंगे तो आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए और दोस्तों अभी तक आपने लाइक ने किया तो लाइक कर दीजे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिजी तो चलेगा इस वीडियो स्टार्ट करते हैं मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आपको इस प्रॉबलम को सॉल्व करना है तो बेसिकली सबसे पहले मैं आपको है जो है सोग करता है अरर तो यह एरर आपके फोन में तभी आ रहे है क्योंकि दोस्तों आप जो भी अधर का नम्वर डार रहे हैं वो यह तो फिर पहले से ही रजिस्टरेड है तो सबसे पहले आप चेक करिए कि जो भी अधार नमबर आप डा रहे हैं क्या वो पहले से रजिस्टरेट है कि आप उसे फर्स टाइम यहाँ पे रजिस्टर कर रहे हैं अगर आप furs time register कर रहे होंगे तो आपको इस तरीके से जो है problem नहीं आएगा बट अगर वो जो है आपने दोबारा दो दूसरे बार यहां पर अब उस अधार number को register it कर रहे होंगे तो आपको इस तरीके से जो है problem आ सकती है उख़ी गाइस तो सबसे पहले आप चेक कर लिजिए हो सकता है वो अधार नंबर जो पहले से ही रजिस्टरेट हो तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी और अगर आप जो है फर्स्ट टाइम यहाँ पर इस मतलब के अधार कार नंबर को यहाँ पर एंटर कर रहे हैं और आपको इस तरीके से प्रॉब्लम आ रही है तो आप सभी लोग मेरे को कमेंट करके बताईए फिर मैं आपको उसका सॉलूशन बता दूँगा तो गाईस अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिजिए